एक दफा का जिक्र है कि आसमान से एक लाल चीज जिसमें रोशनी जल रही थी वो जमीन की तरफ बढ़ने लगी और फिर एक घने जंगल में आकर गिर जाती है। इसी जंगल में एक हिरन था जो पहले तो चुपचाप घास खा रहा था, लेकिन उस चीज के गिरने की आवाज सुनकर एकदम वो चुपचाप हो गया। उसके चेहरे पर परेशानी साफ दिखाई दे रही थी, जैसे उसे डर लग रहा है कि तभी अचानक एक लंबी सी नीले रंग की चीज जो दरअसल एक टेंटिकल था, धीरे धीरे वो हिरन के पास आया। उसके पांच मुंह बने हुए थे। एकदम वो हिरन पर हमला करके जान से मार गिराता है, उसके जिस्म की चीर फाड़ कर देता है, जिसके साथ ही ये सीन इधर ही कट हो गया। अगले दिन एक कपल जो आपस में दोस्त थे वो भी उस जंगल के लिए गाड़ी में बैठकर जा रहे थे, क्योंकि वो छुट्टियां मनाने के लिए वहाँ कैंपिंग करने वाले थे। इनमें लड़की का नाम रुथ था जो इस वक्त सो रही थी। उसका दोस्त बोर हो रहा था तो गाड़ी का रेडियो ऑन करके गाना लगाता है, जो गाना वो खुद भी गाना शुरू हो गया था। उसकी आवाज से रुथ की आंख खुल गई। गर्दन मोड़कर वो अपने दोस्त को मुस्कुरा कर देखने लगी। उसके दोस्त ने पूछा, क्या हुआ, तुम डिस्टर्ब तो नहीं हो रही, ठीक हो? जिस पर रुथ कहती है, प्लीज गाना बंद कर दो और तुम भी चुप हो जाओ, बहुत नींद आ रही है, सोने दो। जिस पर उसका दोस्त माफी मांगता है, कहने लगा, ओ सो सॉरी, अच्छा अब कर देता हूँ, सो जाओ। उसने जैसे म्यूजिक बंद किया, उसने दोबारा से आंखें बंद कर ली, लेकिन वो तो इसे खुश करने की कोशिश कर रहा था। दोबारा से गाना लगाकर गाने लगा, इस बार डांस भी कर रहा था, जिस पर दोनों ही हंसने लगते हैं। अब ये उस घने जंगल से आगे बढ़ रही थी जो खूबसूरत भी था, क्योंकि वहाँ बहुत सारे झरने और इस तरह की चीजें रास्ते में आ रही थी। सफर करते करते इन्हें काफी देर हो गई थी, इसीलिए भूख लग गई तो ये लोग एक होटल में रुके खाना खाने के लिए। वो खाना खा ही रहे थे कि तभी एक मासूम सा बच्चा टोकरी लेकर इनके पास आ गया, कहने लगा कि मैं कचरा लेने आया हूँ। इस पर रुथ का दोस्त जिसका नाम हैरी था, बच्चे को कहता है, लेकिन बेटा खाना तो हम अभी खा रहे हैं, अभी शुरू ही किया है, इसमें टाइम लग जाएगा, तो तुम अभी कोई और काम कर लो। बच्चे अभी भी नहीं गया, वो गुमसुम लग रहा था। ये परेशान होते हुए पूछता है कि तुमने किसी लाल रंग की रोशनी को आसमान से जमीन की तरफ आते हुए देखा है? पर वो दोनों जाहिर है कुछ नहीं जानती थी। अब इससे पहले कि बच्चा मजीद आगे और बात करता, उसकी मोम आवाज देकर उसे बुला लेती है। तब वो अपनी बात को अधूरी छोड़कर अपनी मोम के पास चला जाता है। अब रुथ और हैरी भी खाना खाकर वहाँ से निकल जाते हैं। ये लोग लाल चोटी पर जाने के लिए निकल गए। जब वहाँ पहुँचे तो हैरी ने नोटिस किया जिसे रुथ परेशान है, क्योंकि उसे ऊंचाई वाली जगह से डर लगता था, इसलिए वो रुथ से पूछता है, आर यू ओके, ठीक हो तुम? इस पर वो बड़े आराम से बोल देती है कि हाँ ठीक हूँ मैं। हैरी उसे समझाता है कि तुम्हारे सामने हम यहाँ चौथी बार आ रहे हैं कैंपिंग करने, अब से पहले कुछ हुआ है नहीं ना, तो अब भी कुछ नहीं होगा, मुझ पर यकीन रखो, मैं तुम्हारा बहुत ख्याल रखूंगा हर जगह। अब उसके बाद से रुथ को थोड़ी तसल्ली तो मिली, लेकिन अभी भी वो उदास थी। जिसके बाद ये दोनों कपड़े बदल कर अपना सामान लेकर जंगल में चलना शुरू कर देते हैं। हैरी बहुत खुश था, कहता है, देखो रुथ कितनी पुरसकून जगह है, है ना, मैं यहाँ खास तौर पर इसलिए भी आता हूँ ताकि अपनी यादों को ताज़ा कर सकूँ। कितने हसीन पल गुजारे हैं हमने यहाँ। अभी वो ये बता ही रहा था कि तभी रुथ को ऐसा महसूस हुआ जैसे उनके पीछे कोई चीज है, तो वो थोड़ी सी घबरा गई। आराम आराम से चलते हुए एकदम रुक गई, पीछे मुड़कर देखती है कि क्या है, लेकिन वहाँ कुछ नहीं होता, पर उसे अभी भी डर लग रहा था। हैरी कहता है, रुथ कहाँ रह गई हो? जल्दी आओ। रात होने से पहले हमें कैंप लगाना है। जिसके बाद ये अपने उस एरिया में आकर कैंप लगाने लगती है। हरी तो खाना बनाने की तैयारी कर रहा था, जबकि रुथ कैंप लगाने की कोशिश कर रही थी। काफ़ी कोशिश के बाद भी उससे नहीं होता तो परेशान होकर वो हैरी को कहती है, प्लीज़ मेरी मदद कर दो। इस पर वो कहता है, नहीं नहीं रुथ, ये काम तुम्हारा है, तुम्हें ही करना है। मैं भी तो अपना काम कर रहा हूँ ना, खाना बनाने वाला। लेकिन अभी भी रुथ को कैंप नहीं लगाना था, इसीलिए वो हैरी के पास आकर बैठ जाती है और मज़ाक मज़ाक में कहती है कि अगर तो तुमने कैंप लगा लिया तो रात को हम सोएँगे नहीं, बल्कि पार्टी करेंगे, मस्ती करेंगे, बहुत मज़ा आएगा। उसकी बात हैरी को बहुत पसंद आई, इसीलिए वो खुद ही कैंप लगाने लगता है। रात को पार्टी करने के बाद ये सो जाते हैं, जहाँ आधी रात को रुथ की आँख खुल गई। वो टॉर्च लाइट लेकर बाहर आई। एक जगह वो खड़ी ही थी कि तभी जंगल से उसे डरावनी सी आवाज़ आई। ऐसा लगा जैसे कोई ज़ोर से गुजर के गया हो। वो डर गई, जल्दी से उस तरफ़ लाइट मारकर देखती है, जहाँ एक हिरन खड़ा था जो रुथ को ही घूर रहा था। वो उसे देख ही रही थी कि तभी हैरी ने उसके कंधे पर हाथ रख लिया, जिससे वो डर गई। बोलती है, ओ गॉड, तुम थे, मैं तो डर गई। हैरी ने पूछा, तुम यहाँ क्या कर रही हो? वो जवाब देती है, छोड़ो इस बात को, मैं यहाँ खड़ी थी तो अजीब तरह की आहट महसूस हुई, इसे कुछ तो है वहाँ, और जब मैंने देखा तो वहाँ हिरन खड़ा था जो मुझे घूर रहा था। ये बात मुझे बहुत अजीब लगी। वो जवाब देता है, कम ऑन रुथ, कैसे बच्चों वाली बातें कर रही हो, ये जंगल है, जानवर तो होंगे ही ना, चलो सोते हैं। रुथ को अभी भी अजीब लग रहा था, बार बार वो पीछे मुड़कर देख रही थी, पर हैरी के कहने पर सोने के लिए चली ही जाती है। अगली सुबह जैसे हुई ये जंगल में घूमने के लिए निकल गई, जिसके बाद समंदर किनारे आकर रुक जाती है। हैरी ने उसे बताया, ये जगह मुझे बहुत प्यारी लगती है क्योंकि मेरी पसंदीदा जगह है और आज इस जगह पर मैं अपना बहुत बड़ा काम करने आया हूँ। जो कहकर वो उसके सामने घुटनों के बल बैठकर अंगूठी निकालता है। पूछने लगा, will you marry me, क्या तुम मुझसे शादी करोगी, मुझे अपनाओगी? अब हालाँकि रुथ भी उसे पसंद करती थी, पर वो ज्यादा खुश नहीं थी। उसे देखने से जरा नहीं लग रहा था कि उसने इस चीज की उम्मीद की होगी। लेकिन फिर अचानक उसे कुछ होने लगा, उसे डरावनी आवाजें आ रही थी, सांस लेने में मसला हो रहा था, इसलिए वो घबराते हुए पीछे की तरफ़ हटने लगी। आसपास जब उसने देखा तो हर चीज घूमती हुई नज़र आ रही थी। हालाँकि हैरी उसे संभालने के लिए आगे बढ़ा, लेकिन उसने हैरी को कहा रुको, और खुद अपने बैग से दवाई निकाल कर खाने लगी क्योंकि उसे बीमारी थी। ऐसी अटैक उसे होती रहती थी। फिर नॉर्मल होने के बाद उसने हैरी से माफ़ी मांगी, कहती है कि I am so sorry, मैं तुम्हारे प्रपोजल को कबूल नहीं कर सकती क्योंकि मुझे शादी करनी नहीं है। मेरे ख्याल से हम अब जैसे हैं वैसे ठीक है, सब ठीक है, तो फिर शादी करने की क्या जरूरत है। उसकी ये बातें सुनकर हैरी का दिल टूट गया, लेकिन फिर भी रुथ के लिए उसने खुद को संभाला। कहता है it's okay, कोई बात नहीं। जो कहकर वो यहाँ से चला गया। शाम के वक्त हैरी जब टेंट सेट कर रहा था तो रुथ चुपचाप बैठकर उसे बस देखे ही जा रही थी। महसूस भी कर लेती है कि वो उदास है। वो उसे प्रपोज करने के बारे में बात करने लगी, लेकिन हैरी ने ये कहकर मना कर दिया कि मुझे इस टॉपिक पर कोई बात नहीं करनी। रुथ फौरन बोली, पर मुझे करनी है इस टॉपिक पर बात, तुम शुरू से ही जानती हो हैरी कि मुझे शादी करनी नहीं है, तो फिर तुमने क्यों मुझसे इस बारे में पूछा? जवाब में हैरी कहता है क्योंकि मैं तुमसे रिश्ता बनाकर तुमसे इस तरह जुड़ना चाहता हूँ कि तुम मुझे अपनी सारी परेशानियाँ बताओ जैसी अपने डॉक्टर को बताती हो, क्योंकि जाहिर है मैं तुमसे प्यार करता हूँ, परेशान नहीं देख सकता, तुम्हें खुश करना चाहता हूँ। अक्सर तुम बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाती हो, मैं समझ सकता हूँ कि तुम्हारी मॉम डैड के अलग होने की वजह से उसका असर तुम पर पड़ा है। लेकिन रुथ तो अभी भी उससे बहस ही किए जा रही थी। इस बात से उसे गुस्सा आ गया। मजीद बात भी करने के डर से वो खुद ही उठकर वहाँ से चला जाता है। अगली सुबह रुथ जब नींद से जागी तो वो अकेली थी, हैरी उसके पास नहीं था। तलाश करने पर उसे हैरी का जुड़ा हुआ नोट मिलता है जिसमें उसने लिखा था कि मैं अपना दिमाग क्लियर करने के लिए, यानी मन हल्का करने के लिए वॉक पर जा रहा हूँ। ज़्यादा देर नहीं होगी, जल्दी लौट आऊँगा। अब ज़ाहिर है रुत अकेली थी तो अकेले टाइम उसे गुजारा नहीं जा रहा था। तो हैरी के आने का बेसब्री से इंतज़ार करने लगी। बोर हो रही थी तो मोबाइल इस्तेमाल करने का सोचती है, लेकिन चेक करने पर पता चला कि मोबाइल में तो सिग्नल ही नहीं आ रही। तो सिग्नल ढूँढने के लिए वो जंगल में आगे निकल गई। अपने डॉक्टर को कॉल करने ही वाली थी कि तभी उसकी नज़र ज़मीन पर पड़ी, जहाँ एक हिरन की लाश बहुत बुरी हालत में पड़ी थी, क्योंकि उसके जिस्म और सर की चीर फाड़ की हुई थी। जिस्म किसी काले रंग के लिक्विड की वजह से गल सड़ गया था, क्योंकि वो लिक्विड अब जम गया था। उसे देखकर रुथ को बहुत बुरा लगा। डरते हुए वो जैसे पीछे हटी, अचानक हैरी से टकरा गई, जिसके पास ही आ रहा था। घबराई हुई थी, जल्दी से उसके गले से लग जाती है। हैरी उसे संभालता है, रिलैक्स करता है। वो कहती है, देखो ये वही हिरन है जो कल रात हमने देखा था। अब वो परेशान ना हो, इसीलिए वो कहते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं है, ये कोई और हिरन होगा, किसी बीमारी की वजह से इसकी मौत हुई होगी, तो रिलैक्स ओके। जो कहकर वो रुथ को यहाँ से लेकर चला गया। रात को जब दोनों कैंप के पास बैठी थी तो हिरन की मौत को लेकर रुथ अभी भी परेशान थी। तब उसकी परेशानी कम करने के लिए हैरी उसे एक किताब दिखाता है, जिसमें लिखा हुआ था कि हिरन की मौत अक्सर एक खतरनाक बीमारी की वजह से हो जाती है, जो बीमारी काले रंग के लिक्विड की वजह से बनती है। लेकिन रुथ अभी भी इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं थी। कहती है, नहीं, उसे ज़रूर किसी और ने ही मारा है, वो कातिल जो भी है अभी भी जंगल में ही घूम रहा होगा, वो जंगली जानवर भी हो सकता है। जिस पर हैरी उसे समझाता है, अच्छा अगर वो जानवर भी हुआ तो क्या मसला है, हमारे पास आग है, हथियार है, अगर वो जानवर यहाँ आया तो हम उसका सामना कर लेंगे। रुथ कहती है, जानती हो मैं शादी से क्यों भागती हूँ, क्योंकि मेरे मम डैड की शादीशुदा ज़िंदगी बहुत खराब रही, तो मेरे ख्याल से मुझे भी शादी नहीं करनी चाहिए, मेरे साथ भी ऐसा ही होगा, तो बेशक शादी ना हो, मैं ऐसी तुम्हारे साथ खुश हूँ, पूरी ज़िंदगी तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ, क्योंकि मैं भी तुमसे प्यार करती हूँ और अब उम्मीद करती हूँ कि ये चीज हमारे लिए काफी होगी, जिसे अब तुम भी समझ जाओगे। जिस पर मुस्कुराते हुए हैरी कहता है, हाँ क्यों नहीं, प्यार करता हूँ तुमसे, तो क्या तुम्हारी बात भी नहीं मान सकता। खैर थोड़ी देर के बाद जब हैरी खाना बना रहा था तो वॉशरूम और लकड़ियाँ लाने के लिए रोज जंगल में घूमने लगी। एक जगह आकर उसे पीले फूल दिखे जो उसे बेहद पसंद थी, क्योंकि इनके बारे में उसने अपनी किताब में भी पढ़ा था। फूल तोड़कर अभी वो उसे देख ही रही थी कि तभी वहाँ बने एक केव गार में उसे एक रोशनी चमकती हुई नज़र आई, जिसे देख वो केव के अंदर आ गई। काफी अंदर आने के बाद उसे ज़मीन पर नीले रंग का लिक्विड दिखा, वो उसे काफी अनोखा लग रहा था। तो लकड़ी की स्टिक से वो उसे चेक करने लगी, जिस बीच उसे अपने पीछे किसी के होने का एहसास हुआ। जैसे उसने पीछे मुड़कर देखा, जोरदार वो चीख मार देती है। अब उसने क्या देखा ये हमें दिखाया नहीं जाता, क्योंकि ये सीन इधर ही कट हो जाता है। उधर हैरी, जिसने खाना बना भी लिया था, खाने लगा था काफी देर से रुथ के आने का इंतजार कर रहा था। उसे परेशानी होने लगी थी क्योंकि आधा घंटा हो गया था, अभी तक वो वापस नहीं आई, इसीलिए उसे ढूँढने जंगलों में चला गया। आवाजें लगाकर उसे ढूंढ ही रहा था कि तभी उसे रुथ पेड़ों के बीच खड़ी हुई नजर आई। वो जल्दी से उसके पास गया। रुथ उससे बातों कर रही थी, लेकिन उसके हाव भाव बिल्कुल बदल गई थी। हैरी उससे पूछता है, तुम पिछले आधे घंटे से गायब हो, कहाँ गई थी? रुथ जवाब देती है, वो दरअसल में रास्ता भटक गई थी। हैरी कहता है, ओके ठीक है, छोड़ो इस बात को, चलो यहाँ से। वो जब उसे ले जा रहा था तो उसकी उल्टी उल्टी हरकतों को साफ नोटिस कर पा रहा था, लेकिन नजरअंदाज कर देता है। रात को जब ये सो रही थी तो हैरी की आंख खुल गई। उसने जब चेक किया तो रुथ उसके साथ नहीं थी। वो परेशान हो गया, लाइट लेकर उसे ढूँढने चला जाता है। एक जगह आकर उसने जैसे पीछे मुड़कर देखा तो वहाँ रुथ थी, जिसने हाथ में चाकू पकड़ा हुआ था। हैरी डर गया, कहता है, ओ शिट, तुम हो? मेरी तो सांसें अटक गई। और तुम कहाँ थी? ये चाकू तुम्हारे हाथ में क्या कर रहा है? रुथ जवाब देती है, वो दरअसल मुझे जंगली जानवर की आवाज़ आई थी, उसे मारने के लिए ही मैं ये चाकू ले आई। हैरी कहते हैं अच्छा चलो अब ये चाकू मुझे दे दो। जहाँ पहले पहले तो वो चाकू देने से हिचकिचाती है, लेकिन हैरी के बार बार कहने पर उसे देना ही पड़ता है। जिसके बाद ये दोनों वापस आकर अपने टेंट में आराम करने लगे। अब हैरी तो सो गया था, पर पूरी रात रुथ ने एक सेकंड के लिए भी अपनी आंख बंद नहीं की। एक ही पोजीशन में पूरी उसने अपनी आंखें खोल कर रखी। ऐसी फिर रात से सुबह हो गई। हैरी उससे पूछता है, रुथ नींद पूरी हुई तुम्हारी? फ्रेश लग रहा है? इस पर वो हाँ में जवाब देती है, लेकिन उसके हाव भाव कुछ और ही बता रही थी। थोड़ी देर के बाद जब हैरी सामान पैक कर रहा था तो देखता है कि रुथ का बर्ताव अजीब है। वो दूसरी तरफ़ मोड़ करके बैठी है, वो भी एकदम चुपचाप, बिल्कुल शांत। इसलिए वो पूछ लेता है, रुथ क्या बात है, मैं कब से तुम्हारे अजीब बर्ताव को नोटिस कर रहा हूँ, इज एवरीथिंग फाइन, सब ठीक है? रुथ कहती है, मुझे शर्मिंदगी हो रही है, मैंने तुम्हारे प्रपोजल को क्यों ठुकराया, प्लीज मुझे माफ कर दो, मैं तुम्हें एक और मौका देना चाहती हूँ, तुम फिर से मुझे प्रपोज करो ना, ऐसा लगना चाहिए कि सब पहली बार हो रहा है। तो हैरी पहाड़ी के ऊपर जाकर फिर से घुटनों के बल बैठकर अंगूठी देते हुए शादी के लिए पूछता है, will you marry मी? जिस पर इस बार वो हाँ बोल देती है। हैरी बहुत खुश हो जाता है और जल्दी से उसे अंगूठी पहना देता है। रुथ कहती है, मेरे पास आओ, गले से लगाना चाहती हूँ। जिसके बाद वो उसके पास आकर जोरदार उसे टांग मार देती है। इतनी बार मारती रहती है जब तक वो तड़पने न लग जाए। फिर जैसी तकलीफ की वजह से वो बेकाबू हुआ, रुथ उसे धक्का देकर इतनी ऊंची पहाड़ी से नीचे गिरा देती है। वो सीधा समंदर में आकर गिरा। मौके पर ही उसकी मौत हो जाती है। रुथ को अचानक अजीब लगा, वो तेजी से वहाँ से भागने लगती है। काफी देर तक भागती रही, फिर अचानक वो इतना थक गई कि उसे तकलीफ होने लगी। वो वहीं गिरकर बेहोश हो जाती है। काफी देर तक वो वहीं बेहोश पड़ी रही, लेकिन जब एक कपल वहाँ से गुजरा तो उसे बेहोश पड़ा हुआ वो देख लेती है। वो काफी घबरा गई, जल्दी से उसे पानी पिलाकर होश मिलाती है। नॉर्मल होने पर वो रुथ से पूछने लगी, तुम ठीक तो हो, क्या हुआ था? इस पर वो बताती है, मुझे कुछ याद नहीं, मैं बस भाग रही थी, चक्कर आया तो गिर गई। कपल को उसकी ऐसी हालत देखकर तरस आ रहा था, तो वो रुथ से कहने लगी, आज रात तुम हमारे साथ हमारे कैंप में रात गुजार सकती हो, जैसी सुबह होगी तुम चले जाना। वो लोग उसे अपने कैंप में ले आए, पर उसकी हालत देखकर दोनों को लग रहा था कि जरूर रुथ के साथ कोई गड़बड़ है, क्योंकि वो जरा भी हिल नहीं रही थी, ना कुछ बोल रही थी, बस एक ही पोजीशन में वो बनकर बैठी हुई थी। कपल में से औरत को लगा जैसे वो उदास है, इसीलिए वो रुथ से बात करने की कोशिश करने लगी। पूछती है, अच्छा तुम मुझे अपने शौक बताओ, तुम्हें क्या क्या पसंद है? रुथ जवाब देती है, मुझे सर्फिंग बहुत पसंद है, यानी बोट के जरिए समुद्र की लहरों पर चलकर एंजॉय करना। वो औरत बोली, वाओ अच्छा शौक है, हमें भी ये बहुत पसंद है, लेकिन सामने वाले समुद्र में शार्क्स बहुत ज्यादा है, जिस डर से हम वहाँ नहीं जाते। बातचीत करने के बाद वो औरत अपने हस्बैंड को कहती है, इसे मेडिकल की जरूरत है, सुबह होते ही हम इसे ले जाएंगे। पर रुथ बड़ी अजीब हरकत करती है, वो वहाँ पड़े कपल के चाकू को उठाकर बड़े गौर से देखने लगती है। दोनों हस्बैंड वाइफ काफी डर गई, कहीं खुद को नुकसान न पहुँचाने। वो उसे शांत करने की कोशिश करने लगी। वो कुछ बोली नहीं, चाकू से बस झाड़ियों की तरफ इशारा करने लगी कि वहाँ से एक आदमी आ रहा है। मैंने उससे डर के चाकू उठाया। तो पल में से आदमी जब उस तरफ लाइट मारकर देखता है तो वहाँ हैरी था, जो मरा नहीं था, अभी जिंदा था, बिल्कुल सही सलामत था। उसे अपने सामने ऐसे बिल्कुल ठीक पाकर वो बहुत डर गई, इतना घबरा गई कि उसकी हालत ही खराब होने लगी। जिसके बाद वो जंगल में भाग जाती है। तब उसके पीछे पीछे कपल में से औरत भी भाग गई, जबकि औरत के हस्बैंड हैरी को आगे आने से रोक रहा था, क्योंकि हैरी उसे ठीक नहीं लग रहा था, वो डरावना मुस्कुरा रहा था।
जैसे हैरी उसके पास आया, आदमी ने चाकू से उस पर वार कर दिया। वार को उसने बड़ी आसानी से रोक दिया, लेकिन इस वजह से उस आदमी का हाथ कटकर नीचे गिर गया, क्योंकि जब हैरी ने उसके हमले को रोका था, तब उसकी उंगली बारीक नोकदार लोहे की बन गई थी, तेजदार, बिल्कुल तलवार जैसी। और अब जैसे हैरी ने अपना हाथ देखा, अपनी ये उंगली देखकर उसे बहुत खुशी हुई। वो आदमी से पूछने लगा हाँ बताओ, करनी है लड़ाई मुझसे? जो कहकर वो अपनी नोकदार उंगली उसके चेहरे पर नीचे से ऊपर की तरफ़ फेर देता है। उसके ऐसा करने से आदमी के सर के दो हिस्से हो गए, वो भी इतनी आसानी से। इसी बीच औरत रुथ को भी ढूंढ चुकी थी। वो पेड़ के पीछे छुपी हुई थी। रुथ को वो तसल्ली देती है कि कुछ नहीं होगा, हम तुम्हें बचा लेंगे, कि वो बहुत हाँप रही थी। इसी बीच औरत को अपने हस्बैंड की आवाज़ सुनाई दी, जो मदद के लिए चिल्ला रहा था। वो जल्दी से जाने लगी तो रुथ ने मना कर दिया। औरत बोली, वो मेरे हस्बैंड है, जो कहकर वो जाने लगी। वहाँ आकर उसकी हालत खराब हो गई। जब उसने अपने हस्बैंड के सर को कटा हुआ देखा, वो चिल्ला कर जल्दी से वहाँ से भागने लगी। लेकिन हैरी जो वहीं खड़ा था, पीछे से उस पर वार करता है। उसने वार नोकदार उंगली से किया था, जिस वजह से वो वहीं गिर गई, क्योंकि कमर पर कट लगने की वजह से वो काफ़ी जख्मी हो गई थी। अब हैरी रुथ को बाहर बुलाने लगता है कि जल्दी से बाहर आ जाओ, अगर तुम ना आई तो मैं इस औरत को मार दूँगा। अब उन्होंने रुथ की जान बचाई थी तो अब उसकी जान बचाने के लिए वो धीरे धीरे बाहर आने लगी। लेकिन फिर भी हैरी अपनी नोकदार उंगली औरत की आँखों के आर पार करके उसे चीर देता है, जिससे उसकी मौत हो जाती है। उसे रोकने के लिए रुथ आगे बढ़ी, लेकिन वो उसे भी अपनी नोकदार उंगली दिखाकर धमकाने लगा। वो रुथ से पूछने लगा कि तुम्हें कैसे पता चला कि मैं हैरी नहीं बल्कि कुछ और हूँ? तब डर की वजह से वो बता ही देती है कि जब मैं केव में गई थी, पीछे मुड़कर जब मैंने चीख मारी थी तो वहाँ मैंने असली हैरी की लाश देखी। उसकी लाश भी काले रंग के लिक्विड की वजह से गल सड़ गई थी, जिसने अब उसे हर तरफ़ से कवर किया हुआ था। यही वजह है कि मैं डर सहम गई थी, क्योंकि हैरी को इतनी बुरी हालत में देखा, सर दो टुकड़ों में कटा हुआ था। मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि ये क्या हुआ। बाहर आकर मैंने दवाई खाई। जब मैं नॉर्मल हुई तो मुझे पता चला कि किसी क्रिएचर ने मेरी हैरी को मार दिया है। उसे मारने के बाद क्रिएचर ने उसका रूप ले लिया है। और तब डरते हुए उसे पूछती है कि तुम कौन हो? इस पर वो बताने लगा कि मैं एक दूसरे प्लेनेट सैयारे से आया हुआ एलियन हूँ। यहाँ इसलिए आया हूँ ताकि अपने प्लेनेट के लोगों को यहाँ के बारे में खबर कर सकूँ। अब क्योंकि सारी बात सामने आ गई थी, रुथ को उसकी सच्चाई के बारे में पता चल गया था तो वो उसे मारना चाह रहा था। अपनी नोकदार उंगली से वो उस पर वार करने की कोशिश करता है, पर नहीं मार पाता, क्योंकि खुद को हैरी में बदलकर उसने हैरी की सारी फीलिंग्स जज्बात को भी अपने अंदर कर लिया था, जिसके मुताबिक अब वो रुथ को प्यार करता है। वो रो रोकर उसके सामने गिड़गिड़ा रही थी, कहती है अच्छा प्लीज़ मुझे छोड़ दो, जाने दो, मैं वादा करती हूँ तुम्हारे बारे में किसी को कुछ नहीं बताऊँगी। वो बोलता है, मैं तुम्हें कुछ नहीं करूँगा, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए जो महसूस कर रहा हूँ ये सच्चा प्यार है। वो जैसे ही मुड़ा, मौका पाकर रुथ वहाँ से भाग गई। है यानी कि वो एलियन भी उसके पीछे पीछे भागा, लेकिन रुथ को कुछ नहीं कहता, क्योंकि प्यार करने की वजह से उसे नुकसान नहीं पहुँचा सकता था। थक हार कर रुथ एक जगह आकर रुक गई। एलियन भी उसके पास आ गया। रुथ को लगा कि ये मुझे मार देगा, तो अपने बचाव में वो उसे लड़ने लगी, बार बार उस पर वार कर रही थी, जिससे एलियन को बुरा नहीं लगा, बल्कि वो तो हंस रहा था, क्योंकि ये सब उसे मज़ाक लग रहा था। रुथ उसे पूछती है, अब क्या मसला है तुम्हें, तुम क्यों मेरे पीछे पड़े हुए हो, चाहते क्या हो मुझसे? इस पर वो कहता है, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, मैं बस इतना जानता हूँ कि तुम्हारे लिए फीलिंग्स है, मैं तुमसे प्यार करता हूँ और चलो मेरे साथ, मैं तुम्हें कुछ दिखाना चाहता हूँ। ये कहकर वो रुथ को समंदर किनारे ले आया, बताता है कि मैं जिस प्लेनेट से यहाँ आया हूँ वहाँ प्यार नहीं है। और मेरे हिसाब से ये खूबी सिर्फ़ इंसानों के पास है। ये एहसास बहुत ही प्यारा है। ये कहकर वो एक तरफ़ इशारा करता है, जिसके साथ ही उसकी स्पेसशिप वहाँ आ गई, जो किसी एयर बलून गुब्बारे जैसी लग रही थी। वो बताता है, ये मेरी स्पेसशिप है, जिसमें बैठा कर मैं तुम्हें यहाँ से अपने प्लेनेट पर ले जाना चाहता हूँ। वो जब ये सारी बातें बता रहा था तो रुथ की नज़र उसकी जेब पर जाती है, जहाँ चाकू रखा हुआ था। वो बताता है कि मैं तुम्हें यहाँ से इसलिए ले जाना चाहता हूँ ताकि तुम्हारी हिफाजत कर सकूँ, क्योंकि कुछ ही दिनों के बाद मेरे जैसे और भी कई सारे एलियंस यहाँ ज़मीन पर आने वाले हैं हमला करने के लिए। तो मैं नहीं चाहता तुम्हें कुछ हो। वहाँ जाकर हम बहुत प्यार से रहेंगे, खुशगवार ज़िंदगी गुजारेंगे। उसकी ये बातें रुथ बिल्कुल चुपचाप होकर सुन रही थी, कोई हरकत नहीं करती, क्योंकि उसके दिमाग में तो कुछ और ही चल रहा था और वो उसके बात मानने के लिए भी हाँ बोल देती है। फिर जैसे वो स्पेसशिप तक जाने के लिए मुड़ा, मौका पाकर रुथ उसकी जेब से चाकू निकाल कर उस पर पॉइंट कर देती है। एलियन का गुस्सा तो आया, लेकिन फिर भी वो उसे समझाने के लिए आगे बढ़ा। तब एकदम से रुथ ने उसके सीने में चाकू घुसा दिया, जो करने के बाद वो वहाँ से समंदर की तरफ़ भाग गई। तब टाइम पर बात किए बगैर एलियन भी उसके पीछे पीछे भागने लगता है ताकि रुथ को पकड़ सके। लेकिन एलियन ये नहीं जानता था कि चाकू वाली जगह से उसका जो खून निकल रहा है उसको सूंघ कर एक शार्क यहाँ पर आ रही है, तेज़ी से इसी तरफ़ बढ़ रही है। रुथ के बहुत पास आकर उसे पकड़ने ही वाला था कि तभी शार्क ने सीधा आकर उस पर हमला कर दिया। वो उसे टक्कर मारकर दूर धकेल कर अपने साथ ले जाती है। ये देखकर रुथ जल्दी से किनारे पर आकर वहाँ से भागकर दोबारा से जंगल में चली जाती है। लेकिन हैरत, उसका ये प्लान नाकाम रहा, क्योंकि शार्क ने उसे नहीं बल्कि उसने ही शार्क को मार दिया था। शार्क के जिस्म के बहुत सारे टुकड़े करके वो रुथ की तरफ़ भागने लगा। जंगल में आगे बढ़कर रुथ उस कपल के टेंट के पास आई और उनका छोड़ा हुआ खाना खाने लगती है, क्योंकि भूख की वजह से उसकी हालत खराब हो रही थी। उसे पता था कि एलियन मेरे बहुत ही पीछे है, घबराई हुई थी, जो देखकर एलियन अपने टेंटिकल से उस पर हल्का सा वार करके शांत करता है और उस टेंटिकल को रुथ के साथ ही जोड़े रखता है। फिर थोड़ी देर के बाद जैसे उसने टेंटिकल अलग किया, रुथ वहीं गिरकर बेहोश हो गई। जैसे उसे होश आई, वो खुद को उसी काले लिक्विड जो जम गया था उसे अपने पूरे जिस्म पर पाती है। एक लंबे से टेंटिकल की मदद से वो एलियन से जुड़ी हुई थी। एलियन कहता है, मैं तुम्हें अपने अंदर समा लूँगा ताकि तुम और मैं एक हो सके, ऐसे पर तुम हमेशा के लिए मेरे साथ जुड़ जाओगी। अब वो जैसे रुथ को अपनी ताकतों से कमज़ोर करने लगा कि तभी उसकी हालत खराब होना शुरू हो गई। तभी उसकी नज़र सामने पड़ी अपनी दवाई पर गई, जिसे देख वो एक प्लान बनाती है। एलियन को कहने लगी कि मैं तुम्हें समाने से पहले कुछ बातें करना चाहती हूँ, जो कहकर वो अपने बचपन के डर, कमज़ोरी और कमियों के बारे में बात करती है, जो सुनकर एलियन की तबीयत बिल्कुल वैसी होने लगी जिसे रुथ की हुआ करती थी, यानी कि अब ठीक होने के लिए उसे भी दवाई की ज़रूरत होगी, जिस बारे में रुथ ने पहले उसे बता दिया था कि वो पीछे पड़ी है। अब रुथ ने अपने सारे मसले उसे बता दिए थे, इस वजह से वो एलियन भी रुथ की शक्ल ही ले लेता है। तबीयत ठीक करने के लिए दवाई की तरफ़ बढ़ने लगा, लेकिन इसी बीच उस कवर को तोड़कर रुथ बाहर आ गई। एलियन ने देखा कि डब्बे में कोई दवाई नहीं है तो उसे बहुत गुस्सा आया, लेकिन वो कमज़ोर था, इसलिए रुथ धीरे धीरे उसकी तरफ़ बढ़ने लगी। एलियन ज़मीन पर गिर गया, हालत उसकी बहुत खराब थी, बुरी तरह वो हाँफ रहा था। इस चीज का फ़ायदा उठाकर रुथ ने पत्थर उठाया और उसे एलियन के सर पर मारकर उसका चेहरा ही कुचल दिया। वो तब तक पत्थर से उसे मारती रही जब तक उसका गुस्सा ठंडा नहीं हो गया, जिसके बाद वो बाहर अपनी गाड़ी के पास आई और यहाँ से निकल जाती है। लेकिन तभी अचानक रेडियो चल पड़ा, उसमें और कोई नहीं बल्कि एलियन बोल रहा था, जो रुथ को कहता है कि मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा क्योंकि मैं तुम्हारे बारे में सब जानता हूँ। इसके बाद हम आसमान में बहुत सारे लाल रंग की रोशनियों को जमीन की तरफ बढ़ते हुए देखते हैं, जो सारे के सारे एलियंस के स्पेसशिप्स थे, यानी कि अब वो जमीन पर कब्जा करने के लिए आ रही है, जो हर तरफ तबाही मचा देंगे। और जो हैरी के एलियन ने किया वो तो बस शुरुआत थी, आगे वो तबाह कुन माहौल बन जाएगा। इसी के साथ ये मूवी इधर ही खत्म हो जाती है।